Hello guys, welcome to AnubhaSTUDYFacts. आज हम मुगल साम्राज्य के जो अकबर हैं उनके बारे में यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। और ये बहुत से एग्ज़ाम्स में अकबर के बारे में पूछा जाता है। S S C, C H S L हुआ आपका, एस आई हुआ आपका, पी सी एस हुआ। पी सी एस में भी आपकी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स हो गई, जैसे आपका एम पी हो गया, यू पी हो गया, उत्तराखंड हो गया। आपकी बहुत सारे एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और बाबर और हुमायूं के बारे में मैं अपनी जो वीडियो है वो चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ गाइस। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं। अकबर के बारे में आज हम कुछ फैक्ट्स डिस्कस करेंगे, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए हैं हम उनको भी डिस्कस करेंगे। प्रीवियस ईयर में अभी तक जितने भी एग्जाम्स में अकबर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं आज उन सबको यहाँ डिस्कस किया जाएगा और जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको भी यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा, तब ताकि जब भी कोई क्वेश्चन अकबर से रिलेटेड किसी भी एग्जाम्स में आए तो आपसे छूट ना पाए। ठीक है guys, let's get started. अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? तो अकबर का जन्म हुआ था राणा वीरसाल के महल में। दूसरा पॉइंट बनता है अकबर का जन्म कब हुआ था? तो 15 अक्टूबर 1542 को। और तीसरा है अकबर के बचपन का नाम जलाल था। नेक्स्ट है गाइस, अकबर के संरक्षक के रूप में किसे चुना गया था? तो अकबर के संरक्षक के रूप में बैरम खां को चुना गया था। और जब अकबर ने सम्राट की गद्दी, मतलब सम्राट की गद्दी पर जब वो बैठ गया था, सम्राट बन गया था, तो उसने बैरम खां को किस चीज़ से उपाधि दी थी? तो खान एक खाना की उपाधि दी थी। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये दोनों क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि अकबर के संरक्षक के रूप में किसे चुना गया था? तो बैरम खां को। और अकबर ने सम्राट बनने पर जो बैरम खां हैं उनको किस चीज़ की उपाधि दी थी? तो खाने खाना की। नेक्स्ट है बैरम खां की मृत्यु किसने कर दी थी? तो बैरम खां की मृत्यु मुबारक खां द्वारा कर दी गई। कहाँ कर दी गई ये आप याद रख सकते हैं कि मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक स्थान पर, मक्का जो तीर्थ यात्रा है उसके दौरान पाटन नामक स्थान पर मुबारक खां द्वारा बैरम खां की मृत्यु कर दी गई थी। नेक्स्ट है पानीपत की जो दूसरी लड़ाई है वो किस किस के बीच हुआ था? जो युद्ध हुआ था पानीपत का वो किसके बीच हुआ था? तो अकबर व हेमू के बीच हुआ था। और ये युद्ध कब हुआ था गाइस?
पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में। अब मैंने आपको बाबर में बताया था, अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आप लोगों को पता होगा कि जो पानीपत का प्रथम युद्ध था वो किस किस के बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। और बाबर, हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं यहाँ पर, अगर किसी ने नहीं देखी है तो यहाँ पर आपका एक बार पढ़ा हो जाएगा, फिर आप आराम से जाकर वो वीडियो देखिएगा। तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में, वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। फिर बाबर ने क्या करा था, इस युद्ध के विजय होने के उपलक्ष्य में काबुल में चांदी के सिक्के बंटवाए थे। किस चीज़ के? चांदी के सिक्के बंटवाए थे। और उन चांदी के सिक्का, सिक्के बंटवाने पर बाबर को किस चीज़ से उपाधि दी गई थी? तो कलंदर की। किस चीज़ की उपाधि दी गई थी? तो कलंदर की। और ये सब जो चांदी के सिक्के हैं, इनका नाम बाबर द्वारा क्या रखा गया था? तो शाहरुख। आपको ये पॉइंट्स ध्यान रखने हैं क्योंकि एग्जाम में पूछे गए हैं कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध है वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 1526 में हुआ था और इसी युद्ध को विजय करने के पश्चात बाबर ने जो है वो मुगल साम्राज्य की नींव डाल दी थी। और इस जो पानीपत का प्रथम युद्ध था इसमें विजय होने के उपरांत जो बाबर ने काबुल में चांदी के सिक्के चलवाए थे, उन चांदी के सिक्कों को क्या कहा गया था? तो शाहरुख कहा गया था। और उसके बाद उन्हें कलंदर की उपाधि से नवाजा गया था। ठीक है गाइज। नेक्स्ट है गाइज, जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था वो 18 जून 1576 को और किस किस के बीच हुआ था? तो अकबर व महाराणा प्रताप के बीच लड़ा गया था। नेक्स्ट है, किस वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था? तो सिसोदिया वंश था जिसने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था। नेक्स्ट है गाइस, बुलंद दरवाजा स्थित है, तो बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकरी में, और ये उत्तर प्रदेश में है। बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? तो अकबर ने बनवाया था। और किस उपलक्ष्य में बनवाया था? तो ये पॉइंट पूछा गया है, आप याद रख सकते हैं कि गुजरात विजय को यादगार बनाने के लिए अकबर ने बुलंद दरवाजा का निर्माण किया था, जो कि फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में है। किस वजह से? गुजरात विजय को यादगार बनाने के लिए। नेक्स्ट है, अकबरकालीन सैन्य व्यवस्था, तो वो किस पर आधारित थी? मनसबदारी पर। और ये कहाँ से ली गई थी? जिस मनसबदारी प्रणाली को अकबर द्वारा लागू किया गया था ये कहाँ से ली गई थी? तो मंगोलिया से। नेक्स्ट है, तीर्थ यात्रा कर और जजिया कर किसके द्वारा समाप्त कर दिया गया था? तो अकबर द्वारा।
नेक्स्ट है गाइस, अकबरनामा लिखी गई। तो अकबरनामा किसके द्वारा लिखी गई? अबुल फजल द्वारा। इसमें अकबर के पूरे जीवन काल के बारे में जीवन का वृत्तांत लिखा गया है अबुल फजल द्वारा। किस चिश्ती संत की दरगाह पर अकबर दर्शन हेतु अधिकतर जाया करते थे? तो मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर, जिनका नाम सलीम था, और इन्हीं की, इन्हीं के नाम पर इन्होंने अपने बेटे का नाम भी सलीम रखा था, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। जहांगीर के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। नेक्स्ट है, आइन ए दहशाला पद्धति किसके द्वारा चालू की गई? तो जो भू राजस्व व्यवस्था थी अकबर के शासनकाल में, उस एक प्रसिद्ध नीति का नाम है आईन दहशाला। ये भू राजस्व व्यवस्था से रिलेटेड है आईन दहशाला, और ये टोडरमल द्वारा निर्मित की गई। नेक्स्ट है, किस सिख गुरु को अकबर ने 500 बीघा जमीन दे दी थी? तो गुरु रामदास, और ये सिख के चौथे गुरु थे। नेक्स्ट है, किसने अकबर को जिल्ला इलाही एवं फर ए इजदी इजदी कहा था? तो किसने कहा था ये? अबुल फजल ने। जिल्ला इलाही का मतलब होता है खुदा की परछाई, और फर इजदी का मतलब होता है खुदा से निकलने वाली रोशनी। क्या जिल्ला इलाही का मतलब क्या होता है? खुदा की परछाई, और फर्र इज़दी का मतलब होता है खुदा से निकलने वाली रोशनी। तो ये अकबर को किसने कहा था? अबुल फजल ने। नेक्स्ट और आज के लिए लास्ट है गाइस, अकबर का मकबरा स्थित है, तो कहाँ है? सिकंदरा में। अब हम एक क्विक रिवीजन देख लेते हैं। अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? तो राणा वीरसाल के महल में। कब हुआ था? तो 15 अक्टूबर 1542 को। इनके बचपन का नाम जलाल था। फिर बात आती है कि जो अकबर के संरक्षक थे कौन थे? बैरम खां। बैरम खां को जब अकबर सम्राट बन गए थे और वो गद्दी पर बैठे तो उन्होंने बैरम खां को कौन सी उपाधि दी थी? खाने खाना की। नेक्स्ट है, मुबारक खां द्वारा बैरम खां की हत्या कर दी गई थी और कहाँ कर दी गई थी? तो मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक स्थान पर। नेक्स्ट है, पानीपत का जो द्वितीय युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? तो 5 नवंबर 1556 को। और किस किस के बीच हुआ था? तो अकबर और हेमू के बीच। और जो पानीपत का पहला युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? 1526 में। और किसके बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच। नेक्स्ट है, जो हल्दी घाटी का युद्ध था वो कब हुआ था? तो 18 जून 1576 को। किस किस के बीच? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। फिर है किस राजपूत वंश ने अकबर के आगे अपना समर्पण नहीं किया था? तो सिसोदिया वंश था। और गुजरात विजय को यादगार बनाने के लिए अकबर ने क्या बनवाया था? तो बुल, बुलंद दरवाजा बनवाया था। और कहाँ? फतेहपुर सीकरी में, उत्तर प्रदेश में। और अकबर द्वारा जो बनवाई गई श्रेष्ठतम इमारतें थी वो फतेहपुर सीकरी में बनवाई गई थी। नेक्स्ट है अकबर जो नामा है वो किसके द्वारा लिखा गया? अबुल फजल द्वारा लिखा गया। और जो अकबर कालीन जो सैन्य व्यवस्था थी वो किस पर आधारित थी? मनसबदारी पर। और ये जो मनसबदारी प्रणाली थी ये कहाँ से ली गई थी? तो मंगोलिया से। फिर उसके बाद है कि अकबर ने कौन-कौन से कर समाप्त कर दिए थे? तो एक तो तीर्थ यात्रा कर और दूसरा जजिया कर। फिर उसके बाद है आईने दहशाला, जो कि एक भू राजस्व व्यवस्था की एक नीति थी, वो किसके द्वारा निर्मित की गई थी? तो टोडरमल द्वारा। फिर उसके बाद आता है कि जो अकबर थे वो किस मुगल चिश्ती संत की दरगाह पर जाते थे अक्सर? तो वो जाते थे मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर, जिनका नाम सलीम था, और इन्हीं के नाम पर इन्होंने अपने बेटे जहांगीर का नाम सलीम रखा था। फिर उसके बाद आता है कि किस गुरु को अक, अकबर ने 500 बीघा जमीन दे दी थी? तो गुरु रामदास को, जो कि सिख के चौथे नंबर के गुरु थे। फिर उसके बाद आता है कि जो अकबर को जिल्ला इलाही, मतलब जो खुदा की परछाई होती है वो, और उसके बाद फ़र्र इज़दी मतलब खुदा से निकलने वाली रोशनी, ये किसने कहा था? तो अबुल फजल ने, और इन्हीं ने अकबरनामा लिखी थी, मतलब अकबर का पूरा जीवन वृत्तांत अकबरनामा में है, जो कि अबुल फजल द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है और आज के लिए लास्ट है, अकबर का जो मकबरा है वो सिकंदरा में है। I hope guys ये जो अकबर से रिलेटेड जितने भी अभी तक प्रीवियस ईयर्स में एग्जाम्स में पूछे गए हैं वो यहाँ पर कवर अप हो गए होंगे। आप ये वीडियो ज़रूर देखिए, फिर उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए, तो आपको खुद एक अपने आप में इम्प्रूवमेंट दिखेगा। क्योंकि एसआई हो, पीएससी हो, प्लाटून कमांडर हो, कांस्टेबल हो, जीएस सब जगह आती है, एसएससी, सीएचएसएल हो, हर जगह पर जीएस आती है। और जीएस में हिस्ट्री पोर्शन भी पूछा जाता है गाइज, हिस्ट्री हुआ, साइंस हुआ, ये दोनों इनकी सीरीज़ हम अपने चैनल पर चला रहे हैं, जिसमें हम प्रीवियस ईयर्स में जितने भी एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हम हिस्ट्री और साइंस की एक सीरीज़ चला रहे हैं। और CTET के लिए भी पेपर टू जो साइंस से रिलेटेड है उनके लिए भी एक सीरीज़ है। और ये जो हिस्ट्री का जो टॉपिक चल रहा है अभी, पहले बाबर हो गया, फिर उसके बाद ये हुमायूं हो गया, अकबर हो गया, तो ये आपकी जो सीटेट का पेपर टू मतलब सोशल साइंस वाले और कॉमर्स वाले, ध्यान रखिएगा गाइस, क्योंकि जो बीकॉम किए हैं वो ये समझते हैं कि वो साइंस से देंगे या मैथमेटिक्स से देंगे या आर्ट से देंगे, तो उनको पता होना चाहिए। चैनल पर मैं इसकी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ कि कौन से स्टूडेंट्स जो हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन अपना कॉमर्स, अपना आर्ट स्ट्रीम, साइंस स्ट्रीम से कर रखा है, वो किस चीज़ के लिए एलिजिबल हैं, उनका क्या सिलेबस है, किस तरीके से वो बुक्स पढ़ सकते हैं, वो सब कुछ मैं चैनल पर अपलोड कर, कर चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो ये सीटेट टू जो है, मतलब पेपर टू जो सिक्स टू एट तक के लिए होता है, इसमें ये बी कॉम और बी ए वाले, ये इनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो लोग भी इस सीरीज़ को देख सकते हैं। आई होप गाइज ये वीडियो आपको पसंद आई हो। Like, share and do subscribe my channel. Thank you.